हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
आप सभी को और हमारी पूरी टीम को बहुत बहुत शुभकामनाएं, क्योंकि StudyIQ IAS ने अपने 10 साल यहां पर पूरे किए हैं और इस 10 साल की पूरी पूरी जर्नी में StudyIQ IAS ने काफी एस्पिरेंट का चयन सिविल सर्विसेज में कराया है, जो कि एक बहुत ही गौरवशाली विषय है। याद रखें कि आज का यह वीडियो बेसिकली इस बात पर आधारित है कि आगामी UPSC का एग्जाम जो भी एस्पिरेंट देना चाहते हैं और वाकई में सिविल सर्वेंट बनने की चाह है उनकी, और इस पर अपना पहला कदम वे उठा चुके हैं अथवा वे उठाने वाले हैं, उन सभी छात्र छात्राओं के लिए StudyIQ IAS ने हिंदी बैच ने बेसिकली अपने P2I batches launch किए हैं। और इन P2I batch का मकसद हाईली अफोर्डेबल प्राइस में आपको उच्च से उच्च गुणवत्ता की शिक्षा मुहैया कराना है। याद रखिएगा कि StudyIQ IAS हिंदी का मेनली टाइटल ही रहा है कि अफोर्डेबल प्राइस में आपको किस प्रकार से ये कम से कम अमाउंट में अच्छी से अच्छी गुणवत्ता वाली शिक्षा मुहैया कराई जाए, उसी को और आगे बढ़ा रहे हैं। परंतु उससे पूर्व मैं आपको बता देता हूं कि आप अमाउंट तो देख ही लिए होंगे कि छह सौ रुपये पर महीने में ये प्राइस, ये बैचेस आपको पड़ रहे हैं, परंतु ये आधी बात है। आप मेरे साथ पांच मिनट जुड़े रहें और पांच मिनट में मैं आपको ये बताऊंगा कि ये किस प्रकार से आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है, बहुत ही ज़्यादा या आपके लिए फ़ायदे का सौदा हो सकता है। और फ़ायदे का सौदा केवल और केवल मनी के पर्पज से नहीं, अपितु आपके फ्यूचर के पर्सपेक्टिव से भी। चलिए एक बार शुरू करते हैं कि सबसे पहले मैं बता देता हूं भाई P2I batches हैं ये, अर्थात प्रिलिमिनरी एग्जाम से लेकर इंटरव्यू तक की ये तैयारी कराने वाले बैचेस हैं और मेनली हिंदी माध्यम के छात्रों को ये डेडिकेटेड बैचेस हैं। बस इसमें एक बात है कि ये सुबह आठ बजे से प्रारंभ होंगे ये बैचेस, अर्थात आपको आप, आपको अपनी नींद को त्याग कर इन बैचेस में ज्वाइन होना पड़ेगा, है ना। ऐसा नहीं है कि लाइव क्लासेस के अलावा रिकॉर्डेड फॉर्म में क्लासेस नहीं है, परंतु लाइव क्लासेस के फायदे मैं बताने वाला हूं। क्लियर? अब जरा यहां पर यदि हम देखें तो हिंदी माध्यम के छात्रों का जो बैच है वो सुबह आठ बजे से प्रारंभ होगा और यदि आप प्री क्वालिफाई कर लेते हैं तो फीस तो रिफंड होगी ही, इसके आगे की कहानी मैं बताऊंगा। साथ में आप वीकली ग्यारह हजार रुपए तक जीत सकते हैं। किस प्रकार से, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो जब आप इन बैचेस में ज्वाइन होंगे तो ज्वाइन होने पर सबसे पहले आपको प्री की प्रिपरेशन कराई जाएगी। अब प्री की प्रिपरेशन के लिए सुबह आठ बजे से यानी कि एट ए एम से आपकी क्लास स्टार्ट होंगी। ये StudyIQ IAS के एप्लीकेशन पर क्लासेस आपको अवेलेबल कराई जाएंगी और जब आप ये क्लास अटेंड करेंगे तो इनको अटेंड करने के दो फॉर्म हैं भाई, एक आप लाइव क्लास अटेंड कर सकते हैं और एक आप रिकॉर्डेड क्लास अटेंड कर सकते हैं। अर्थात यदि आप लाइव क्लास अटेंड करते हैं तो उसमें क्या-क्या सुविधाएं हैं और मैं क्यों स्टूडेंट्स को ये बात बोलता हूं कि आप प्रयास करें, चाहे आप जॉब में भी हो या फिर किसी भी फील्ड में हो आप लाइव क्लास अटेंड करने का प्रयास करें। यदि हाँ, यदि मान लीजिए जॉब में है और जॉब की टाइमिंग वही है जो कि क्लास की टाइमिंग है, तो फिर वहां पर कुछ नहीं हो सकता है, उसके लिए भी ऑप्शन है, आगे मैं बताऊं, ठीक है। तो सबसे पहले तो आप लाइव क्लास अटेंड करने का ऑप्शन चूज करें। और यहां पर जब आप लाइव क्लास अटेंड करेंगे तो ऐसा नहीं है कि टीचर पढ़ा रहे हैं, मैं जैसे ज्योग्राफी पढ़ाता हूं तो शुरुआती 10 मिनट मैं डाउट सेशन रखता हूं, यानी कि यहां पर आपके जो भी डाउट हैं मैं इनको क्लियर करूंगा, है ना। अब ये हर टीचर का अपना होता है, कोई बीच में डाउट ले लेता है, कोई लास्ट में डाउट लेते हैं, कोई प्रारंभ में डाउट लेते हैं, मैं प्रारंभ और अंत में लेता हूं। यहां पर आप याद रखें कि ये जो लाइव क्लास है इसके अंतर्गत आपको क्या-क्या सुविधाएं मिलने वाली हैं। सबसे पहले तो भाई आपका इंटरेक्शन होगा, है ना, यानी कि जो इंटरेक्शन होता है आपका फैकल्टी के साथ ये डायरेक्ट होता है। यहां पर कमेंट करने का ऑप्शन आपको प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपने मन की शंकाएं दूर कर सकें। और इस कमेंट सेक्शन के अलावा एक और सेक्शन होता है जिसे कॉल किया जाता है डाउट सेक्शन, यानी कि यहां पर जब आप अपना कुछ भी कमेंट टाइप करते हैं तो वो डाउट के फॉर्म में फैकल्टी के पास शो होते हैं। यहां एक और बात है कि डाउट सेक्शन में केवल और केवल आप टाइपिंग कर कर ही कनेक्ट नहीं हो सकते, यहां पर आप इमेज के द्वारा भी कनेक्ट हो सकते हैं। यानी कि कहीं पर यदि मान लीजिए बुक में कोई स्टेटमेंट लिखा हुआ था, उसमें आपको डाउट हो रहा था, आप इमेज क्लिक करें और वहां पर आप मेंशन कर दें, डाउट सेक्शन में ये शो होगी और फैकल्टी इसका आंसर कर देंगे। इसके अलावा यदि मान लीजिए फिर भी आपका डाउट क्लियर नहीं हुआ तो यहां पर हैंड रेज का ऑप्शन होता है, यानी कि जब आप हैंड रेज के ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो फैकल्टी आपको ऑडिबल करेंगे और ऑडिबल होने पर अब आप उनसे बातचीत के थ्रू अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। इसके अलावा याद रखें कि भाई जो टाइमिंग है, यानी कि यदि मान लीजिए 8 बजे की टाइमिंग दी गई है तो 8 बजे क्लास स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि 8 बजे आपका कैमरा ऑन हो जाएगा। 8 अब डिपेंड करता है कि भाई 8:05 तक, ये 8 बजे से लेकर 8:05 तक ये क्लास स्टार्ट हो जानी चाहिए। कारण क्या है कि इतना सिंसियरली लिया जाता है स्टूडेंट्स को कि फैकल्टी लेट ना कर दे, इनके लिए उनको एक दिन पहले इन्फॉर्म किया जाता है कि सर आपका कल का शेड्यूल क्या होगा। यह हर दिन रिकॉल कराया जाता है, तो आपकी क्लास बिल्कुल टाइम टू टाइम लगती है। इवन यदि मान लीजिए जो भी आपको टारगेट दिया गया है, जैसे लाइक यदि मैं ज्योग्राफी पढ़ा रहा हूं और ज्योग्राफी में मैं पिलर 1 यहां पढ़ाने जा रहा हूं, तो ज्योग्राफी पिलर 1 कब से शुरू होगा और कब तक यह समाप्त हो जाएगा, ये पूरा पूरा टाइम टेबल आपको जब ही प्रोवाइड करा दिया जाता है जब आप एडमिशन लेने वाले होते हैं। आपने एडमिशन लिया, आपके पास एक टाइम टेबल आएगा कि सर इतनी तारीख से इतनी तारीख तक आपका यह सब्जेक्ट चलेगा, इस सब्जेक्ट का यह पोर्शन कंप्लीट होगा और इस पोर्शन का जो एमसीक्यू है यह आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। यानी कि ये तो वो बातें हुई जो कि आपको क्लास के दौरान मिलेंगी। अब ये जो लाइव क्लास थी यह रिकॉर्डेड फॉर्म में भी आपके पास है, परंतु रिकॉर्डेड फॉर्म में अब आपको केवल और केवल यदि फैकल्टी से कनेक्ट होना है तो आपको इनकी जीमेल आईडी भी प्रोवाइड कराई जाती है, अर्थात मेल आईडी पर भी आप इनसे कनेक्ट हो सकते हैं। जैसे लाइक जो मेरी मेल आईडी है वो Abhishek dot Bohre at the rate study I Q dot com है। ऐसे हर फैकल्टी की एक मेल आईडी है, आप इस पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। विद इन 24 आवर आपको इसका आंसर मिलेगा, जब भी यानी फैकल्टी इसका आंसर देंगे तो विद इन 24 आवर के अंदर आपको इसका आंसर मिल जाता है, यदि आप उनकी मेल आईडी में किसी भी प्रकार का मैसेज करते हैं तो। साथ में यदि आपका कोई डाउट है जो कि आपने रिकॉर्डेड क्लास में देखा था और मेल आईडी से आप कांटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो इसी के साथ आपको मेंटोर की सुविधा भी मुहैया कराई जाती है भाई, कि हर स्टूडेंट के लिए एक पर्सनल मेंटोर दिया जाता है। आप इन मेंटोर सर या मैम से कनेक्ट कर सकते हैं कि सर मेरा ये ये डाउट है इस सब्जेक्ट में, इस टॉपिक में, प्लीज इसे क्लियर किया जाए। अब इतनी सुविधाओं के बाद, इतनी सुविधाओं के बाद आपका पूरा का पूरा सिलेबस तैयार किया जाता है और ये लगभग वीक में सिक्स डेज आपकी क्लास चलती है, डिपेंड्स ऑन the syllabus की सर ये यदि आप बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट हैं तो कई बार तो मैं संडे को भी क्लास लगा लेता हूं भाई। तो यहाँ पर सिक्स डेज क्लास होती है, जो नेक्स्ट डे रहेगा ये रहेगा संडे, और संडे को आपका एक टेस्ट होता है। अब संडे को ये जो टेस्ट हो रहा है ये है आपका वीकली टेस्ट, यानी कि साप्ताहिक ये टेस्ट है आपका। और इस साप्ताहिक टेस्ट में आपका प्रदर्शन बताता है कि सर आपने कितने सिंसियरली पढ़ाई की है। और यदि इस साप्ताहिक टेस्ट में आप फर्स्ट रैंक ले आते हैं तो हर बार फर्स्ट रैंक लाने पर, साप्ताहिक टेस्ट में हर बार फर्स्ट रैंक लाने पर आपको ग्यारह हजार रुपए तक का इनाम दिया जाता है, यानी कि ये आपके अकाउंट में ट्रांसफर किए जाते हैं। और ये लगभग दो स्टूडेंट्स को मिल भी चुके हैं वीकली टेस्ट में। क्लियर? तो यहां पर ये आपकी प्री की प्रिपरेशन थी, यानी कि यहां पर हम केवल और केवल सिलेबस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, सिलेबस को कंप्लीट, सॉरी प्री की सिलेबस नहीं था, है ना, यहां पर हम सिलेबस के बारे में डिस्कस कर रहे हैं, सिलेबस के बारे में पढ़ रहे हैं और साथ में उसका टेस्ट दे रहे हैं। यानी कि जो टॉपिक हुआ है उस टॉपिक को शुरू से लेकर अंत तक, ऐसा कि अब आप यदि एग्जाम में भी बैठते हैं तो एग्जाम में केवल और केवल उसको रिवाइज करने की आवश्यकता है। साथ में सैटरडे टू सैटरडे आपकी एक क्लास भी होती है, है ना, यानी कि जिसमें आप करंट अफेयर प्रेफर करते हैं, करंट अफेयर की क्लास होती है वो, और इसमें करंट अफेयर को कंप्लीट कराया जाता है। करंट अफेयर को पढ़ने का सही तरीका क्या है, सही अप्रोच क्या है, इन बैचेस में आपको दिखाई जाती है। अब जब आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो चुका रहता है और जब आपका आने वाला रहता है प्री का एग्जाम, तो प्री आने से पूर्व आपके ऊपर अप्लाई होता है एस I P programme, अर्थात सक्सेस इन मेंस प्रोग्राम। अब वह सब्जेक्ट जो कि आपको लगभग आठ से दस माह में कंप्लीट कराया गया था, ग्यारह माह में कंप्लीट कराया गया था, इस पूरे सब्जेक्ट को विद इन टू मंथ्स कंप्लीट कराया जाता है according to UPSC preliminary examination. इसको कहा जाता है success in prelims exam. Clear? और यहां पर ये सक्सेस इन प्रीलिम्स के द्वारा जब आपका सिलेबस दो बार आपकी आंखों के सामने से गुजरा है तो अब आपके पास वो तमाम अस्त्र शस्त्र तैयार हैं जिनको भेदना है या फिर जिनका भेदन करना है आपको प्री के एग्जाम में। पश्चात इसके आप प्री क्वालिफाई करते हैं और जैसे ही आपने प्री क्वालिफाई किया तो आप जो फीस दिए हुए हैं एक्चुअल में एडमिशन के समय, यह फी रिफंड की जाती है। और इतना ही नहीं, आपकी जो वैलिडिटी है यह वन ईयर के लिए एक्सपेंड भी कर दी जाती है। अब इन बैचेस में वैलिडिटी का कोई काम नहीं है। कारण यह है कि इन बैचेस की वैलिडिटी पहले ही डबल है, यानी कि यदि आप अभी ज्वाइन करते हैं तो ये डबल वैलिडिटी के साथ आपको अवेलेबल कराए जा रहे हैं। जो भी आपका टारगेट है, चाहे वो 2026 हो या फिर 2027 हो या फिर 2025 हो, जो भी वैलिडिटी होगी उसका प्लस यानी कि टू एक्स आपको मिलेगा। 12 माह है तो 24 माह मिलेगा, यदि 24 माह है तो 48 माह मिलेगा, यदि मान लीजिए 30 माह है तो 60 माह मिलेगा। जो भी वैलिडिटी है, जिस भी बैच में आप एडमिशन ले रहे हो उस बैच की जो वैलिडिटी होगी उसका टू एक्स आपको मिलेगा। अब ऐसा नहीं होगा कि ये प्राइस भी टू एक्स हो जाएंगे कि भाई प्री क्वालिफाई किए जाने पर आपको दुगने पैसे वापस दिए किए जाएंगे, परंतु हाँ वैलिडिटी टू एक्स हो जाएगी। परंतु हाँ टेक्निकलिटी में यदि हम देखें तो वैलिडिटी दुगनी होने पर ऑफर भी दुगने होंगे। क्लियर है भाई? तो अब जब आप यहां पर आगे बढ़ेंगे तो यहां प्री क्वालिफाई आपने किया है। अब प्री क्वालिफाई क्यों नहीं होगा इसकी मैं बात बता देता हूं। पहली बात कि यदि वीकली टेस्ट हो रहे हैं उनको आप सिंसियरली नहीं ले रहे हैं तो इसमें इंस्टीट्यूट कोई जिम्मेदारी नहीं ले सकता। कारण यह है बच्चे कि फ्यूचर आपका है, फ्यूचर में फ्यूचर को सिक्योर बनाना इंस्टीट्यूट की जिम्मेदारी है, परंतु फ्यूचर कितने अच्छे से सिक्योर आप करना चाहते हैं ये तो आप ही के ऊपर डिपेंड है ना। कि घर में आप जरा देखिए 24 आवर में से आपने कितने घंटे क्या काम किया है और वाकई में क्या जो काम आपने किया है वो पढ़ाई से ज्यादा इंपॉर्टेंट था, और यदि पढ़ाई से ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं था तो उसको करने की आवश्यकता क्या थी। फर्स्ट प्रायोरिटी पे आप पढ़ाई रखिए। मैं दावे के साथ कहता हूं कि वे तमाम स्टूडेंट जो फर्स्ट प्रायोरिटी में स्टडी को रखते हैं वो ये सभी हड़ा पार कर, कर जाएंगे। प्री क्वालिफाई उनका होगा, इतनी गारंटी मैं देता हूं, क्योंकि जितने भी फैकल्टी यहां पर पढ़ाते हैं वो वेल यानी ऐसे फैकल्टी हैं जिन्होंने कभी ना कभी UPSC को जिया है, कभी ना कभी UPSC को फील किया है। उन तमाम फैकल्टी से आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं और जब आप ऐसे फैकल्टी के साथ अपनी स्टडी को जारी रखते हैं तो भाई वो आपकी कमियों को पहचान कर उनको पहले ही दूर कर देता है। अब जरा यहां पर ध्यान रखिए कि यहां जैसे ही आप प्री क्वालिफाई करेंगे, फी रिफंड हुई, एक साल की वैलिडिटी बढ़ गई, फिर आपको मेंस की प्रिपरेशन के लिए दिल्ली बुला लिया जाता है। यानी कि जैसे ही मेंस की तैयारी प्रारंभ करते हैं आप, तो यहां पर आपके ऊपर अप्लाई होता है एमआरपी प्रोग्राम, अर्थात that is mains residential programme.
इसके अंतर्गत आपको दिल्ली बुलाया जाएगा और StudyIQ IAS Hindi अपने खर्चे पर आपको पूरी की पूरी प्रिपरेशन कराएगा। और इतना ही नहीं, यह आवासीय कार्यक्रम है, यानी कि यहां पर आपके रहने से लेकर खाने से लेकर आपके पूरे के पूरे एक्सपेंडिचर, ये सब कुछ StudyIQ IAS Hindi ही उठाता है। फिर इसके पश्चात जब आप दिल्ली आते हैं और आपका मेंस आने वाला रहता है सितंबर अक्टूबर के लगभग, तो यहां आपके ऊपर अब अप्लाई होता है SIM programme, अर्थात सक्सेस इन मेंस प्रोग्राम, ताकि आपकी लबासना जाने की जो प्रोसेस है या फिर जो लबासना जाने की यात्रा है इसमें कोई किसी भी प्रकार का हर्डल ना आए। जिस प्रकार SIP programme में पूरा का पूरा सिलेबस रिवाइज कराया गया था, SIM programme में ये फुल सिलेबस रिवाइज कराया जाता है। फिर आपका मेंस का पेपर होता है और मेंस में अब ये जो टाइम मिला है ना, इसमें आपको इतने बार आंसर राइटिंग कराई जाती है, इतने बार आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस कराई जाती है कि आप एक एक सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज ग्रहण कर लेते हैं कि सर किस सब्जेक्ट में किस डायमेंशन के अकॉर्डिंगली आपको आंसर राइटिंग करना है और कहां पर कौन सा डायमेंशन आपको नहीं छोड़ना है, इस पर बेसिकली कॉन्सेंट्रेट किया जाता है। याद रखें, जब आप मेंस क्वालिफाई कर लेते हैं तो अभी भी आपकी और हमारी यात्रा समाप्त नहीं हुई है। अब आपके ऊपर अप्लाई हुआ आईजीपी अर्थात that is interview guidance programme. आपका पहनावा कैसा हो, आपका बोलचाल कैसा हो, आपका रिप्रेजेंटेशन का तरीका कैसा हो, इन सभी को ध्यान में रखते हुए इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम चलाया जाता है। और फिर जब आप इंटरव्यू में क्वालिफाई होते हैं तो फिर यहां पर आपकी यात्रा समाप्त होती है, अर्थात that is LBSNAA में जाकर। और इतनी सभी चीजें ये थी इसके बारे में विशेषताएं, ये सभी चीजें आपको हाईली इफेक्टिव प्राइस में अवेलेबल कराई जाती हैं, अर्थात छह सौ रुपए पर महीने के प्राइस में। 2026 में मानकर चल रहा हूं कि आपका यदि टारगेट होगा तो आप इसको इंक्लूड, इसको कैलकुलेट करिए ये कितने का पड़ेगा भाई, है ना। अब यदि यहां पर हम बात करते हैं तो आप यदि इसमें डिस्काउंट चाहते हैं तो AKB live code के साथ आप इन बैचेस का पार्ट बन सकते हैं और अपनी यह यात्रा आप 19 सितंबर से प्रारंभ कर सकते हैं सुबह 8 बजे से, जो कि हमारे pratigya+ बैचेस लॉन्च हो रहे हैं। ये 19 सितंबर उनकी लॉन्चिंग डेट है, यानी कि यहां से कक्षाएं प्रारंभ हो जाएंगी। ऐसा नहीं है कि इसके बाद आप ज्वाइन नहीं हो पाएंगे, परंतु हाँ ऐसा जरूर है कि यदि आप पहली ही क्लास से इन बैचेस को अटेंड करें तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होगा ये आपके लिए। कारण ये है कि पहली दूसरी क्लास जो रहती है वो बहुत ज़्यादा मेन रहती है। इसमें सिलेबस मेनली डिस्कस किया जाता है, इसमें एक एक डायमेंशन को रखा जाता है, एक एक डायमेंशन पर डिस्कशन होगा, है ना। आपके डाउट्स लिए जाएंगे, आपके मन में क्या क्या भ्रांतियां हैं इनको समझाया जाएगा, यानी कि दो दिन तो पढ़ाई होती ही नहीं है। मेनली सिलेबस डिस्कस होता है, मेनली डाउट सेक्शन होता है, फिर समझाया जाता है आपको कि भाई इस मैनर में हम पढ़ेंगे और इस मैनर के अकॉर्डिंगली हम चलेंगे। तो यदि आप इन बैचेस से अभी ज्वाइन होते हैं तो ये काफी फायदे का सौदा आपके लिए हो सकता है, यानी कि जितने भी डाउट हैं जो सामने फैकल्टी खड़े रहेंगे आप उनसे क्लियर पूछ सकते हैं। हैंड रेज कर दीजिए, आप ऑडिबल हो जाएंगे, ऑडिबल होकर आप पूछ सकते हैं। Is that clear?
अब यदि इन बैचेस से ज्वाइन आप होना चाहते हैं तो आप ए के बी लाइव कोड का यूज करें और नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में क्लिक कर कर डायरेक्ट वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।